नमस्कार, कैसे हैं सभी लोग? DSSSB 2022 nursing officer की प्रिपरेशन के लिए हम पढ़ रहे थे एरिथमेटिक एबिलिटी से Simple Interest, जो कि हमने पूरा किया है। अब इसी की कंटिन्यूटी में हम पढ़ेंगे आज चक्रवृद्धि_ब्याज मीन्स Compound Interest, जहां से भी क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, और बहुत ही ट्रिकी मेथड्स के साथ में हम इसको समझने की कोशिश करेंगे, क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए बिना समय गवाए शुरू करते हैं आज का ये सेशन Compound Interest. अब Compound Interest की बात करेंगे तो सबसे पहले हमें Compound Interest का फॉर्मूला आना चाहिए। Compound Interest के लिए हमारे पास में जो फॉर्मूला है वो Simple Interest का जिस तरीके से हमने पढ़ा था, Simple Interest का formula principal amount into time into rate upon hundred, ये डायरेक्टली Simple Interest का फॉर्मूला था। लेकिन यहां पर हम Compound Interest में डायरेक्टली इंटरेस्ट का फॉर्मूला नहीं है हमारे पास में, हमारे पास में कंपाउंड मनी का फॉर्मूला होता है। और इस कंपाउंड मनी का जो फार्मूला है, मिश्र धन जिसको आप हिंदी में बोलते हो, कंपाउंड मनी, इसका फॉर्मूला एक्चुअल में क्या है? पहली बात तो आपको फॉर्मूला भी ध्यान रखना है, काफी जगहों पर फॉर्मूला आपके काम में आएगा जहां पर क्वेश्चन जो है वो ट्रिकी मेथड से सॉल्व नहीं होते, और कई बार ट्रिकी मेथड से ज़्यादा इजी जो है वो आपका Compound Interest का जो फॉर्मूला है वो ज़्यादा मैटर कर जाता है, वो ज़्यादा इजी हो जाता है। तो यहाँ पर कंपाउंड मनी का जो फॉर्मूला है वो सिंपली आपको दिमाग में रखना है। क्या दिमाग में रखना है? P यानी principal amount into one plus R upon hundred की पावर एन। अब आपको ये पता होनी चाहिए सारी की सारी चीजें कि यहां पर P का मतलब क्या है। P यहां पर प्रिंसिपल अमाउंट है। प्रिंसिपल अमाउंट का मतलब जिसको आप मूलधन बोलते हो हिंदी के अंदर। R का मतलब क्या है? R means rate, जिसे आप दर बोलते हो और परसेंटेज में लिखी होगी। और ये रेट जो है वो ईयरली हो सकती है या फिर हाफ ईयरली हो सकती है या फिर क्वार्टरली हो सकती है। जिस तरीके की भी रेट लिखी होगी आपको क्वेश्चन उसी के हिसाब से सॉल्व करना होगा। फॉर्मूला बदल जाएगा क्या? जी नहीं बदलेंगे, हम रेट और टाइम को चेंज कर देंगे। और यहां पर एन का मतलब क्या है? टाइम से है, जिसको हम किस में लिखते हैं? ईयर्स में लिखते हैं। ये तो कुछ एक सिंपल सी चीजें आपको पता होनी चाहिए इस फार्मूला को लेकर के। लेकिन एक चीज दिमाग में रखना कि ये फॉर्मूला जो है वो कंपाउंड मनी का है, ना कि इंटरेस्ट का। इंटरेस्ट का फॉर्मूला निकालने के, अब इंटरेस्ट निकालने के लिए आप क्या करोगे? Compound interest is equal to compound money minus क्या कर दोगे, ये प्रिंसिपल अमाउंट निकल जाएगा अगर इसमें से, तो ये क्या आ जाएगा?
Compound Interest का वैल्यू आपको मिल जाएगी। अब आप कहोगे कि सर इस तरीके से क्वेश्चंस अगर एग्जाम में करेंगे तो इजी रहेगा क्या? जी बताएंगे एक क्वेश्चन आपको इसी तरीके से, उसके बाद में हम क्वेश्चन सोल्व करके बताएंगे आपको कुछ ट्रिकी मेथड से जो कि ज़्यादा इजी हैं, ज़्यादा बेहतर है। अब इस क्वेश्चन को हम सबसे पहले देखेंगे किस तरीके से, जो हमारी कन्वेंशनल मेथड है यानी कंपाउंड मनी का जो हमारे पास में फॉर्मूला है, बड़ा लेंदी है लेकिन हम आपको करके बताएंगे एक बार। एक, सबसे पहले प्रिंसिपल अमाउंट कितना है, एक लाख साठ हजार रुपए है। देखिएगा नंबर कितना लिखा हुआ, इंटू वन प्लस रेट कितना लिखा हुआ है, five upon hundred, time power चार। क्लियर है? इसको आप कैसे सोल्व करोगे ऐसे क्वेश्चंस में, देखो इसको साइड में कर लीजिएगा और आपको दिमाग में आ जाएंगी चीजें कि कैसे सोल्व करना होता है ऐसे क्वेश्चंस को। 100 प्लस पांच यानी एक सौ पांच बटा सौ, और इसी तरीके के से क्वेश्चन ये जो है वो सॉल्व होंगे। आपको ये करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप देखते ही क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। एक लाख साठ हजार इंटू एक सौ पांच बटा सौ, पावर चार है तो इसको चार बार आप जो है वो क्या करोगे, मल्टीप्लाई करोगे। अब आप क्या करना है भाई, अब ऐसे क्वेश्चंस में जीरो से जीरो काटने नहीं है, ये नंबर जो है किसी डेफिनेट नंबर से डिवाइड हो रही होंगी। आप देखिएगा ये भी पांच से डिवाइड हो रहा है, ये भी पांच से डिवाइड हो रहा है, और कितना आ रहा है देखिएगा, ये इक्कीस पांच एक सौ पांच और ये बीस पांच एक सौ पांच, सारी की सारी नंबर्स जो हैं वो ऐसे ही कट जा रही हैं। अब लेकिन आप इस क्वेश्चन को देखोगे क्या करना पड़ेगा, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार बिंदी थी भाई, एक कट कम कर दी हमने, चार यहां पर कट गई। अब इसको क्या करोगे, दो चार आठ सोलह, ये भी कट गया जी, बचे कितना, इक्कीस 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 इक्कीस। इनको चार बार मल्टीप्लाई कीजिए, कितना आएगा, इक्कीस इक्कीस को मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आता है भाई, चार सौ इकतालीस आता है, चार सौ इकतालीस आता है। इन दो को ही, दोनों को ही मल्टीप्लाई कर लीजिएगा तो कितना आ जाएगा आपके पास में जो ये नंबर आया है, जो ये अमाउंट आया है, ये किसका है, कंपाउंड मनी का है। अब Compound Interest निकालेंगे तो कंपाउंड मनी में से क्या निकाल देंगे, जो आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो माइनस कर दीजिए। प्रिंसिपल अमाउंट कितना था, एक लाख साठ हजार था, किसमें से माइनस करेंगे, एक लाख चौरानवे हजार चार सौ इक्यासी में से एक साठ माइनस कर दीजिए, चार चार सौ इक्यासी आ गया आपके पास में, ये आंसर है। लेकिन इस क्वेश्चन को इस तरीके से करते करते कम से कम तीन मिनट तो खर्चा हो जाएंगे। कहने का मतलब कम से कम पांच क्वेश्चंस का टाइम जो है वो आपका एक ही क्वेश्चन में कंज्यूम हो गया अगर क्वेश्चन आता है तो। अगर का मतलब क्वेश्चन 100% आएगा एग्जाम के अंदर Compound Interest को लेकर के। कैसे सिंपली इसको आप क्वेश्चन को इजीली कर सकते हैं किसी ट्रिकी मेथड से। ट्रिकी मेथड भी इतनी इजी नहीं है, लेकिन आपको इतना ईज तो दे देगी कि एक बार आपको कंपाउंड मनी निकाल करके फिर Compound Interest नहीं निकालना पड़े, डायरेक्टली आप क्या करोगे, Compound Interest ही निकलेगा। और देखिएगा ट्रिकी मेथड्स क्या हैं। एग्जाम में आपको जो क्वेश्चन पूछता है वो या तो पूछता है दो साल का इंटरेस्ट रेट, तीन साल का इंटरेस्ट रेट, चार साल का इंटरेस्ट रेट। दो और तीन के कॉमन है, चार का बहुत ही कम पूछता है एग्जाम के अंदर अगर पूछता है तो। हम सबकी ट्रिकी मेथड्स बताएंगे, लेकिन सबसे पहले इन तीन की ट्रिकी मेथड्स याद कर लीजिए। दो साल के लिए, तीन साल के लिए और चार साल के लिए ट्रिकी मेथड क्या है Compound Interest निकालने के लिए। अगर Compound Interest आपको दो साल के लिए पूछा है तो क्या करना है आपको, ये एक टू इज टू वन का फॉर्मूला दिमाग में रखना है। अगर तीन साल के लिए पूछा है तो क्या करना है आपको, three is to three is to one का फॉर्मूला दिमाग में रखना है। अगर चार साल के लिए अगर आपको पूछा है तो क्या करना है भाई, four is to six is to four is to one का फॉर्मूला दिमाग में रखना है। ये चीज आज आप कंठस्थ कर लीजिएगा, सबसे पहला बेसिक Compound Interest का, ताकि आपको एग्जाम में सबसे पहली ईज तो आप अचीव कर लें, आपको सबसे पहली ईज तो कम से कम मिल जाए कि Compound Interest निकालने के लिए अगर दो साल का पूछा है तो बहुत ईजी है, टू इज टू वन के इस, ये कोई, अब ये क्या चीज है हम डिस्कस करने वाले हैं, two is to one, three is to three is to one और four is to six is to four is to one, ये कोई रेशियो नहीं है, हम इस तरीके से चलेंगे। सबसे पहला स्टेप। अब देखिएगा आप यहां पर, यहां पर आपको इन्होंने क्या पूछा है, टाइम क्या दे रखा है, चार साल का दे रखा है। तो फॉर्मूला क्या लगाएंगे भाई, को, ट्रिक कौन सी लगाएंगे, four is to six is to four is to one वाली ट्रिक लगाएंगे, सबसे पहली चीज तो। ठीक है। करना क्या है अब देखिएगा, करना क्या है, ये तो टाइम तो यहां पर चला गया, टाइम का तो अब मैटर ही नहीं है, केवल दिमाग में रखना प्रिंसिपल अमाउंट और रेट को। कैसे करोगे, एक लाख साठ हजार, सबसे पहली स्टेप में एक लाख साठ हजार, कितना इसका पांच परसेंट निकालिए, कितना आएगा भाई, सोलह पांच अस्सी और एक दो, आठ हजार आ गया। यही रखना है, आठ हजार आपको यहां पर मिल चुका है।
नेक्स्ट स्टेप में जंप कीजिए। अब इस आठ हजार का, अब इस आठ हजार का अगेन क्या निकालना है आपको, पांच परसेंट निकालना है। कितना आएगा जी, आठ पंजे चालीस, चार सौ आ गया। अगेन आपको क्या करना है, इस चार सौ का क्या निकालना है, इसके वाले नीचे में चार सौ का पांच परसेंट, ये जो नंबर आती जा रही है, अमाउंट आता जा रहा है, उसका आप पांच पांच परसेंट निकालते जाइए। अगेन इस बीस का पांच परसेंट निकालना है तो कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। आप ये चीज समझ में आ रही है क्या? देखिएगा ये चार पे छह पे चार पे छह पे ये रेशियो वाला जो फिगर है वो यहां रखना आपको। क्लियर है क्या? आपको दी गई नंबर का, दी गई अमाउंट का, दी गई रेट से परसेंटेज निकालते जाना है। कैसे? एक लाख साठ हजार थे, सबसे पहले पांच, पांच परसेंट निकाला तो इसका पांच परसेंट आठ हजार आ गया। जो अमाउंट अब आपके पास में आ गई है उसका पांच परसेंट निकाल लीजिए, समझ रहे हैं? आठ हजार आ गया, आठ हजार का पांच परसेंट निकाला चार सौ आया। जो अमाउंट आ गई उसका अगेन पांच परसेंट निकाल लीजिए, बीस आ गया। जो अमाउंट आ गई उसका पांच परसेंट निकाल लीजिए, एक आ गया। अब ये जो रेशियो थे इनका क्या करना है, इन रेशियो से मल्टीप्लाई करते जाइए। चार वाले के नीचे है, छह वाले के नीचे है, चार वाले के नीचे है और कहां पर एक वाले के नीचे है। अमाउंट कितना आएगा, बत्तीस हजार। अमाउंट कितना आएगा, चौबीस सौ। अमाउंट कितना आएगा, अस्सी। अमाउंट आएगा एक। सबको प्लस कर दीजिए, यही Compound Interest है। जो बत्तीस और दो चौंतीस, चौंतीस चार सौ, चौंतीस चार सौ अस्सी और चौंतीस चार सौ इक्यासी, यही वो अमाउंट है जो कि क्या है, Compound Interest है। इस क्वेश्चन को हमें समझाने में थोड़ा टाइम जरूर लगा है, करने में भी जरूर टाइम लगा है, लेकिन उतना टाइम टेकिंग नहीं है जो हमने फॉर्मूला बताया। अब आप क्या समझोगे कि हमें फॉर्मूला याद ही नहीं रखना क्या? जी नहीं, फॉर्मूला हमेशा याद रखना पड़ेगा कंपाउंड मनी का। तो principal into one plus R upon hundred की पावर एन, आर रेट है, एन टाइम है और पी क्या है, प्रिंसिपल अमाउंट है। लेकिन एग्जाम के अंदर जो क्वेश्चन करने हैं वो आपको इसी मेथड से करने हैं ताकि एग्जाम का ईज जो है, वो टाइम का जो ईज है वो आपको मिल सके और बहुत ईजी है, कुछ भी कंफ्यूजन की जरूरत नहीं है। एक बार हम वापस आपको सोल्व करके बताएंगे इसी क्वेश्चन को रिपीट करके, इसी क्वेश्चन को रिपीट करते हुए कि भाई जो प्रिंसिपल अमाउंट एक साठ जो है इसका रेट कितना दे रखा है, पांच परसेंट, निकाल लीजिए कितना आ गया, ये सोलह पांच अस्सी आठ हजार आ गया। अब जो अमाउंट आ गया है उसका पांच परसेंट निकालिए, कितना आएगा भाई? चार सौ आ गया। कितना आ गया? चार सौ आ गया। अब जो अमाउंट आ गया उसका पांच परसेंट निकालिए, कितना आएगा? बीस आ गया। अब जो अमाउंट आया उसका पांच परसेंट निकाल लीजिए, कितना आएगा जी? एक आ गया। इनको उन रेशियो से मल्टीप्लाई करते जाइए। चार से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा? आठ चौक बत्तीस हजार। छह से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा? चौबीस सौ। इसको चार से मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा अस्सी, इसको एक से मल्टीप्लाई करोगे तो एक आएगा। चारों को जोड़ दीजिएगा। यही Compound Interest है दी गई अमाउंट का चार साल के लिए। कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अब हम मल्टीपल क्वेश्चंस के साथ में इस सेशन को और आगे लेकर के जाएंगे और अलग-अलग तरीके के क्वेश्चन जहां पर अलग-अलग ट्रिक्स के साथ में क्वेश्चंस आते हैं उन्हें इसी ट्रिक के साथ में सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अब एक नया क्वेश्चन आप देखिएगा, यहां पर हमने क्या लिखा है, प्रिंसिपल अमाउंट सोलह हजार रुपए, उसका अगर इंटरेस्ट रेट जो है वो पांच परसेंट ईयरली के हिसाब से, तो एक साल का ब्याज कब होगा, एक साल का ब्याज कितना होगा, जबकि आपको ब्याज हाफ ईयरली देना है। अभी तक हमने स्टडी किया है कि जो इंटरेस्ट जो है हम कैसे दे रहे थे, ईयरली दे रहे थे, लेकिन अब जो है वो इंटरेस्ट कैसे पे किया जा रहा है, हाफ ईयरली किया जा रहा है, मतलब हर छह महीने में आप इंटरेस्ट दोगे तो क्या होगा, क्या चीजें होंगी, तो Compound Interest क्या होगा। ऐसे केस में प्रिंसिपल अमाउंट को आपको वही रखना है, क्लियर है चीज, प्रिंसिपल अमाउंट को वही रखना है, टाइम को आपको दो गुना कर देना है तो ये दो साल हो गया, और रेट को जो है वो आधा कर देना है तो पांच बटा दो परसेंट हो गया। कहीं कोई कंफ्यूजन की जरूरत नहीं है। ऐसे क्वेश्चंस में जहां पर हाफ ईयरली आपसे इंटरेस्ट लिया जा रहा हो वहां पर प्रिंसिपल अमाउंट वही रहेगी, रेट आधी हो जाएगी और टाइम को डबल कर दिया जाएगा। ये आपको गिवन है, ये आपने इसको कर दिया है। अब समझिएगा कि इस क्वेश्चन को कैसे सोल्व करना है। हम नहीं करेंगे कन्वेंशनल मेथड के फार्मूला से, कैसे करेंगे? टू इयर्स के केस में क्या था हमारे पास में, टू इज टू वन वाला फॉर्मूला था ना, तो वैसे ही करेंगे। कैसे करना भाई, अमाउंट कितना है सोलह हजार, ठीक है, इंटरेस्ट रेट कितना है पांच बटा दो परसेंट, परसेंट ऐसे लिखेंगे, एक, एक बटा सौ में लिख देंगे। अमाउंट कितना आया भाई, सौ से सौ ये कट गया, इसको अस्सी आया और मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया, चार सौ आ गया। क्लियर है।
जो भी अमाउंट आएगी उसका अगेन पांच बटा दो परसेंट निकालेंगे, पांच अपॉन दो, दो परसेंट निकालेंगे। तो मैंने यहीं पर लिख दिया भाई, ये लो जी दो, कितना आ गया, दस आ गया। क्लियर है? दो ही स्टेप है इसकी दो साल वाले में। और रेट में किस और क्या करते जाना है, गिवन अमाउंट कितना, सोलह हजार रुपए, गिवन रेट पांच बटा दो जो हमने बना ली है, पांच बटा दो परसेंट निकाल लीजिए, कितना आया, चार सौ रुपए। अब इस चार सौ रुपए का अगेन क्या निकालना है, पांच बटा दो परसेंट निकालना है, निकाल लिए कितना आया, दस परसेंट। मल्टीप्लाई कीजिए भाई, किससे करोगे, रेशियो से, आठ सौ आ गया। मल्टीप्लाई कीजिए भाई रेशियो से, एक से मल्टीप्लाई करेंगे दस आ गया, कितना आ गया, आठ सौ दस रुपए क्या आ गया भाई, इंटरेस्ट आ गया। क्वेश्चन सही है क्या? जी एकदम करेक्ट है आपका क्वेश्चन। इस तरीके से बहुत ही इजी मेथड है, लेकिन जब हाफ ईयरली दे रखा था तो आपको दिमाग में रहनी चाहिए कि अमाउंट के साथ में कोई छेड़खानी नहीं करनी, रेट को आधा कर देना है, टाइम को डबल कर देना है। अब ये चीजें दिमाग में कैसे रहेंगी, देखो हाफ ईयरली, हाफ ईयरली का मतलब हर छह महीने से आपको टाइम दे रखा था, मान लो यहां पर एक साल का ब्याज लोगे हर छह महीने से, इसका मतलब टाइम डबल, आप दो बार ले ले रहे हो ना ब्याज एक साल के अंदर, टाइम के अंदर जितना टाइम है गिवन टाइम है उसके अंदर दो बार ब्याज लोगे आप अपने क्लाइंट से। इसका मतलब टाइम कितना था, एक साल था, तो कितनी बार ले लिया आपने ब्याज से, दो बार ले लिया, मतलब दो मल्टीप्लाई कर दोगे। अगर ये टाइम दो साल का होता तो आप चार बार ब्याज ले चुके होते हर छह महीने में, समझ पा रहे हैं? इसलिए टाइम को डबल करना है, रेट को आपको आधा कर देना है, सिंपल चीजें हैं। और इस ट्रिक से दो साल के लिए आपके पास में ट्रिक क्या है, टू इज टू वन वाली, यानी टू इज टू वन वाली। तो अभी तक तो इसकी कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, लास्ट में जो अमाउंट है उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे इससे। अमाउंट, प्रिंसिपल अमाउंट कितना है सोलह हजार, इसका गिवन परसेंटेज क्या है रेट का पांच बटा दो, निकाल लीजिए कितना है चार सौ आ गया, छोड़ दीजिए। जो अमाउंट आ गया उसका अगेन पांच बटा दो परसेंट निकालिए, कितना आया दस आ गया, छोड़ दीजिए। अब इन रेशियो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, चार सौ को दो से मल्टीप्लाई किया आठ सौ आ गया, दस को एक से मल्टीप्लाई किया दस आ गया, दोनों को ऐड कर दीजिए, क्या आ गया आपका Compound Interest आ गया। आपसे कोई पूछ ले भैया कंपाउंड मनी क्या हो जाएगा, कंपाउंड मनी क्या होता है, जो पैसा आपके पास में शुरू में था प्रिंसिपल अमाउंट में इंटरेस्ट और जोड़ दीजिए, दोनों को मिलाकर क्या हो जाएगा कंपाउंड मनी, मतलब सोलह हजार प्लस आठ सौ दस कर दीजिए, टोटल पैसा आपका हो गया सोलह हजार आठ सौ दस रुपए। पैसा वापस लोगे कि नहीं लोगे एक साल बाद में? जी लोगे। केवल ब्याज लोगे क्या? जी नहीं, पूरा पैसा चाहिए, मूलधन भी चाहिए। सोलह हजार आठ सौ दस रुपए आपके हो जाएंगे। अब चलिए कुछ और क्वेश्चंस के साथ में हम चलेंगे, इन क्वेश्चंस को सॉल्व करते हुए। इसको एक परसेंट भी स्ट्रेस नहीं लेना, चक्रवृद्धि ब्याज या Compound Interest को बहुत इजी चीज है, केवल आपको प्रैक्टिस करनी है। अब हम यहां पर आपको आठ से दस क्वेश्चन जो है वो सॉल्व कराने वाले हैं, ताकि आपको बहुत ही इजीली ये चीज है समझ में आ जाए हर एक तरीके के क्वेश्चन से।
अब एक क्वेश्चन और देखिए, प्रिंसिपल अमाउंट आपको दे रखी है एक लाख पच्चीस हजार रुपए, रेट आपको दे रखी है आठ परसेंट ईयरली लिखा हुआ आएगा, लेकिन आपको ये देखना है कि ब्याज कितने टाइम से पे किया जा रहा है, क्वार्टरली यानी हर तीन महीने से पे किया जा रहा है। टाइम कितना दे रखा है भाई, नाइन मंथ्स का टाइम आपको दे रखा है। अब आपको क्या करना है भाई, जब हाफ ईयरली इंटरेस्ट पे करना था, हर छह महीने से पे करना था, आपने डबल कर दिया था टाइम। क्वार्टरली पे करना है तो आपको क्या करना है भाई, हर तीन महीने का मतलब बारह महीने में फिर चार बार पे करोगे ना, तो टाइम को आप चार से मल्टीप्लाई कर दीजिए, हर तीन महीने से पे करना है तो टाइम कितना हो गया, छत्तीस महीने का टाइम हो गया। हमें टाइम चाहिए ईयर में, तो छत्तीस महीने में कितने साल होते हैं भाई, तीन साल होते हैं, बारह तीन छत्तीस। टाइम आ गया आपके पास में, देखते ही आ जाएंगे चीजें आपको अपने आप से। रेट को क्या कर दोगे, जितना टाइम से मल्टीप्लाई किया उसी से डिवाइड कर दोगे, आठ बटा चार मतलब दो परसेंट। अब रेट आ गया आपके पास में दो परसेंट। ये तो सबसे पहला काम है, जब आपको हाफ ईयरली या क्वार्टरली इंटरेस्ट पे करना है तो ऐसी कंडीशंस में आपको रेट और टाइम को बदलना है। टाइम को आप चार गुना कर देंगे, सबसे पहले दिमाग में रखना है एक साल के अंदर आप चार बार इंटरेस्ट पे करेंगे, राइट। तो एक साल के अंदर आप चार बार इंटरेस्ट पे करेंगे तो आप टाइम को इसका मतलब चार गुना कर देना है, इसका मतलब छत्तीस मंथ्स में थर्टी सिक्स मंथ्स हो गया और ईयर्स में क्या हो गया, तीन साल हो गया। रेट को क्या कर देंगे, उतने से डिवाइड कर देंगे तो क्या हो गया, दो परसेंट हो गया, सबसे पहला स्टेप। अब आप देखिए टाइम कितना आ गया, तीन साल का, तो टाइम के हिसाब से ही आप अपना क्या करेंगे, रेशियो वाला फार्मूला जो है वो फॉलो करेंगे। मतलब ये थ्री थ्री वन वाला, मतलब तीन जगह पर आप परसेंटेज निकालेंगे, किसका, एक लाख पच्चीस हजार का, फिर उसकी जो अमाउंट आएगी उसका, फिर उसकी अमाउंट जो आएगी उसका। सबसे पहले एक पच्चीस का क्या निकालेंगे, कितना परसेंट निकालना भाई, रेट कितनी है, दो परसेंट, दो परसेंट कितना आएगा भाई, एक सौ पच्चीस दो से मल्टीप्लाई करें दो सौ पचास और एक जीरो, ढाई हजार आ गया। अब अगेन क्या करेंगे भाई, ढाई हजार इस अमाउंट का अगेन अब क्या निकालेंगे, दो परसेंट निकालेंगे, कितना आ गया भाई, पचास आ गया। अगेन इस पचास का क्या निकालेंगे भाई, दो परसेंट निकालेंगे, कितना आ गया भाई, सौ बटा सौ, मतलब एक आ गया। क्लियर है चीज। अब क्या करना है, जो रेशियो वाले नंबर है उससे मल्टीप्लाई कर देना, गुणा तीन गुणा तीन और इसको मल्टीप्लाइड बाई एक, कितना आ गया भाई, पचहत्तर सौ आ गया। कितना आ गया भाई, डेढ़ सौ आ गया। कितना भी आ गया भाई, एक आ गया। तीनों को प्लस कर दीजिएगा, पचहत्तर सौ, सौ छिहत्तर सौ, छिहत्तर सौ पचास और छिहत्तर सौ इक्यावन आ गया क्या आंसर जी, आ गया। ये आपका Compound Interest है, किसका, एक लाख पच्चीस हजार रुपए का Compound Interest नाइन मंथ्स का केवल। इजी है क्या चीजें जी, बहुत इजी है चीजें, आपको बस केवल नॉर्मल नॉर्मल सी चीजें आपको दिमाग में रखनी है कि अमाउंट के साथ में कोई छेड़खानी नहीं करनी कभी भी। टाइम को छह माही है यानी हाफ ईयरली है तो डबल कर देना है, क्वार्टरली है तो चार गुना कर देना। तीन माही लिखा हुआ है ना तो उसको तीन गुना नहीं करना, चार से गुना करना। हर तीन महीने का मतलब बारह महीने में चार बार हो जाएगा ब्याज, तो चार से मल्टीप्लाई कर दिया तो उसने से ही रेट को क्या कर देना है, डिवाइड कर देना है, मतलब चार से डिवाइड कर देना है। अब इन्हीं मेथड से कि दो साल का होता तो टू टू वन वाले से, लेकिन यहां पर तीन साल का है तो थ्री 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 वन वाले से हम तीन बार निकालेंगे, और चार साल का होता तो चार छह चार एक। इस मेथड से आपको ये क्वेश्चंस जो हैं वो सॉल्व करने हैं। क्वेश्चन आप बोलोगे सर पांच छह साल के भी क्या ट्रिक्स बता देंगे, लेकिन इतने लंबे क्वेश्चंस नहीं आते एग्जाम्स में। मैक्सिमम हमने दो या तीन साल का ही आता है, हमने चार साल का भी आपको एक्स्ट्रा बता दिया। हालांकि ये भी दिमाग में रखना है, ऐसे मत सोच लेना सर आपने तो बोला था कि नहीं आता एग्जाम में, इतना तो रखना है रखना है। पांच और छह साल वाला भी हम आपको ट्रिक बता देंगे, पेशेंस रखिए, कीप थ्यावस। क्वेश्चन देखिएगा, हमने न्यूमेरिकल फॉर्म में लिखा है, क्वेश्चन को हम पढ़ के बता देते हैं आपको कि क्वेश्चन एक्चुअल में क्या है। एक आदमी ने क्या किया भाई, ये पहला आदमी है, दूसरा आदमी है, इसके पास में छह हजार रुपए थे, पांच परसेंट एनुअल इंटरेस्ट रेट के हिसाब से दो साल के लिए पैसे जमा किए, और किस रेट, कौन सा ब्याज, Simple Interest के हिसाब से जमा किए। यानी इस व्यक्ति ने छह हजार रुपए पांच परसेंट इंटरेस्ट रेट पर दो साल के लिए पैसे Simple Interest पर जमा किए। दूसरे आदमी ने पांच हजार रुपए आठ परसेंट की इंटरेस्ट रेट पर दो साल के लिए, लेकिन Compound Interest की रेट पर जमा किए। अब आपसे क्वेश्चन पूछा है, आया हुआ क्वेश्चन है भाई DSSSB का, कि दोनों के अर्न्ड इंटरेस्ट जो है उसमें डिफरेंस कितना है। देखिएगा भाई, Simple Interest का फॉर्मूला तो आपको आता है, कैसे, principal amount into rate into time upon hundred, और कितना आ गया भाई, दस और छह सौ रुपए आ गया। ये तो पहले आदमी को इंटरेस्ट मिल गया, कितना, छह सौ रुपए। इसको इंटरेस्ट कितना मिलेगा, टू इज टू वन वाले फॉर्मूले से निकालेंगे क्या, दो साल का जी निकालेंगे तो सबसे पहले अमाउंट का कितना परसेंट, आठ परसेंट, जी आठ परसेंट, कितना आया भाई, चार सौ रुपये आया। चार सौ को अब अगेन कितना निकालेंगे, आठ परसेंट निकालेंगे, कितना आएगा भाई, बत्तीस रुपये आएगा। इनको मल्टी, इसके फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे क्या, जी करेंगे, ये आठ सौ हो गया और ये कितना आ गया, बत्तीस आ गया। तो इसका Compound Interest जो है इसका कितना आ गया, आठ सौ बत्तीस रुपए आ गया। पहले व्यक्ति ने छह हजार रुपए पे Simple Interest छह सौ रुपए कमाया, दूसरे व्यक्ति ने पांच हजार रुपए पे Compound Interest आठ सौ बत्तीस रुपए कमाया। दोनों का डिफरेंस कितना है भाई, दो सौ बत्तीस रुपया है। नजर आ रहा है क्या? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हल्के में नहीं ली जानी चाहिए ऐसी चीजें।
बहुत सिंपल क्वेश्चन है भाई, ये आपको दिमाग में रहनी चाहिए। तो खैर हमने क्वेश्चन बताया है, क्वेश्चन ट्रिकी क्वेश्चन, मतलब हल्का सा ट्रिकी क्वेश्चन है, उसके हिसाब से उन्होंने पूछ लिया कि दोनों के अर्न्ड इंटरेस्ट में कितना डिफरेंस है, कौन सा ज्यादा है। ऑब्वियस सी बात है Compound Interest ज्यादा है, कितना ज्यादा है, दो सौ बत्तीस रुपए ज्यादा है। अगेन एक क्वेश्चन देखिए, प्रिंसिपल अमाउंट है सोलह हजार रुपए, रेट है बीस परसेंट, टाइम है नाइन मंथ्स का, लेकिन ब्याज कैसे दिया जा रहा है, क्वार्टरली, मतलब हर तीन महीने से साल के अंदर चार बार ब्याज दिया जाएगा। तो समझिएगा टाइम को चार से मल्टीप्लाई करना है, छत्तीस महीने हो गए, छत्तीस महीने का मतलब तीन साल हो गया। रेट को क्या करोगे, चार से डिवाइड कर दोगे तो बीस बट्टा चार मतलब पांच परसेंट हो गया। क्वेश्चन को कैसे करना है, सेम वही भाई, टाइम देखिए तीन तो थ्री थ्री वन वाले फॉर्मूले से क्वेश्चन को आपको करना है। क्या करोगे, प्रिंसिपल अमाउंट सोलह हजार रुपए है, जी है, रेट कितना है पांच परसेंट है, निकालिए इसका पांच परसेंट कितना आएगा, आठ सौ आएगा। अगेन आठ सौ का कितना निकालिए भाई, पांच परसेंट निकालिए, कितना आएगा, चालीस आएगा। अगेन चालीस का पांच परसेंट निकालिए, कितना आएगा भाई, दो आएगा। क्लियर है। अब इनके फैक्टर से मल्टीप्लाई कीजिए, into three into three into one, कहां से आए, तीन तीन एक, ये कितना हो गया भाई, चौबीस सौ हो गया, ये कितना हो गया भाई, एक सौ बीस हो गया, ये कितना हो गया भाई, दो हो गया, चौबीस सौ, पच्चीस सौ, पच्चीस सौ बीस और पच्चीस सौ बाईस, two five double two compound interest हो गया किसका, सोलह हजार रुपए का, ट्वेंटी परसेंट एनुअल रेट के हिसाब से नाइन मंथ्स के लिए, जबकि इंटरेस्ट जो है वो क्वार्टरली पेबल है। कोई कंफ्यूजन है क्या ऐसे क्वेश्चंस में? होना भी नहीं चाहिए, कतई नहीं होना चाहिए। इस तरीके का कंफ्यूजन एक परसेंट भी जरूरत है ही नहीं। यहां क्वेश्चन देखिए अलग तरीके का, कोई अमाउंट है जिस पर पांच परसेंट एनुअल रेट के हिसाब से तीन साल का जो Compound Interest है और Simple Interest है उसका डिफरेंस जो है पंद्रह रुपए पच्चीस पैसे का है, यानी उसी अमाउंट का पांच परसेंट एनुअल रेट के हिसाब से तीन साल का जो Compound Interest है वो तो कोई अमाउंट है ही, और उसी रेट और उतने ही टाइम का Compound Interest जो है वो अलग होगा, और दोनों का डिफरेंस कितना है, पंद्रह रुपए पच्चीस पैसे है, तो वो अमाउंट क्या है। करेंगे भाई इस क्वेश्चन को भी। देखिए टाइम देखिए, सबसे पहले उसका हम निकालेंगे Compound Interest. तीन साल है तो हमारा मेथड तो वही है भाई, थ्री थ्री वन वाला, क्लियर कट है एक चीज तो थ्री थ्री वन वाले मेथड से ट्रिक से हम इस क्वेश्चन को करेंगे। लेकिन सबसे पहली दिक्कत हमारे पास में आ रही है कि वो अमाउंट है ही नहीं हमारे पास में, कोई दिक्कत नहीं है, अमाउंट क्या भाई एक्स है।
X का कितना निकालेंगे? पांच परसेंट निकालेंगे तीन बार, x का पांच परसेंट। तो अगली बार भी x का निकालेंगे क्या? जी नहीं, इसका जो अमाउंट आएगा वो ऐसे कर रहे हैं, ये बीस आ गया, कितना आ गया भाई? X बटा बीस। किसी को कोई कंफ्यूजन है क्या यहां तक? कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। X का पांच परसेंट निकालिए, x बटा बीस आ गया। अब x बटा बीस का अगेन पांच परसेंट निकालिए, कितना आएगा भाई? X बटा चार सौ आ जाएगा। क्लियर है क्या? जी क्लियर है। अगेन x बटा चार सौ का पांच परसेंट निकालिए, कितना आएगा भाई? X अपॉन एट थाउजेंड आ जाएगा। क्लियर है क्या? जी क्लियर है। अब इनको इनसे मल्टीप्लाई करते जाइएगा, तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री एक्स अपॉन ट्वेंटी हो गया, तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो three x upon four hundred हो गया, तीन से यहां पर एक से मल्टीप्लाई करोगे तो सेम ही रहेगा। इनको अब जोड़ देते हैं जी, तो ये तो आ गया अमाउंट हमारे पास में क्या? Compound Interest का। क्लियर है? ये अमाउंट हमारे पास में क्या है? Compound Interest का। Simple Interest भी निकालने का साइड में, Simple Interest का formula principal amount into rate into time upon hundred. कितना आ गया भाई? ये बीस। Simple Interest कितना आ गया? थ्री एक्स अपॉन ट्वेंटी आ गया। क्लियर है? कोई कंफ्यूजन आ गया भाई यहां पर? अब ये क्या बोल रहा है? ये तो पूरा Compound Interest और Simple Interest दोनों का डिफरेंस भाई, किसी सेम अमाउंट का कंपाउंड किसी सेम अमाउंट का सेम रेट से सेम टाइम के लिए Compound Interest और सेम Simple Interest में ज्यादा कौन होगा? हमेशा ऑब्वियस सी बात है Compound Interest ज्यादा होगा। तो अब इसमें से Compound Interest में से Simple Interest को माइनस कर दीजिए, ये कर दीजिए जी, कितना आएगा जी? पंद्रह रुपए पच्चीस पैसे आएगा। कहां से किसने बोला? क्वेश्चन ने बोला। देखिए अब ये क्वेश्चन में three x upon twenty, three x upon twenty, ये प्लस में ये माइनस में उड़ गया जी। इनको जोड़ लें क्या? जोड़ लेते हैं, आठ हजार एलसीएम आ जाएगा। आठ हजार को चार सौ से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा भाई? बीस आएगा। बीस को तीन से मल्टीप्लाई करोगे साठ एक्स आ गया, प्लस आठ हजार को आठ से चार से डिवाइड करोगे एक आएगा, एक्स इज इक्वल टू पंद्रह रुपए पच्चीस पैसे। क्लियर है? साठ और साठ एक्स और एक्स कितना हो गया? इकसठ एक्स इज इक्वल टू आठ हजार उधर जाके मल्टीप्लाई कर देते हैं, पंद्रह पॉइंट दो पांच को आठ हजार से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसको हटाने के लिए दोनों ये तो उड़ा देते हैं जी। X is equal to पंद्रह सौ पच्चीस इंटू अस्सी बटा इकसठ।
डिवाइड कीजिएगा भाई, ये कंप्लीटली डिवाइड हो रहा है किससे? 15 25 जो है वो इकसठ से कंप्लीटली डिवाइड हो रहा है 25 बार। 25 को 8 से मल्टीप्लाई करोगे कितना आएगा? पच्चीस अंटे दो सौ, दो हजार रुपए का अमाउंट है, जिसका Compound Interest और Simple Interest का डिफरेंस जो है वो पंद्रह रुपए पच्चीस पैसे का है। टाइम लग गया क्या बताने में? हमें लग गया होगा, आपको नहीं लगेगा एक परसेंट भी क्वेश्चन को सॉल्व करने में। एक और क्वेश्चन देखिए, इस टॉपिक से आने वाले जितने तरीके के क्वेश्चन हैं हम आपको सॉल्व कराने की कोशिश करेंगे। क्या बोल रहा है क्वेश्चन? कोई अमाउंट है दो साल में चार परसेंट Compound Interest के हिसाब से कैसे हो जाती? चार परसेंट Compound Interest रेट के हिसाब से तेरह सौ बावन रुपए हो जाता है। वो अमाउंट क्या है समझिएगा। यहां पर आपकी अमाउंट जो है वो तेरह सौ बावन रुपए हो गई है, ना कि ये इंटरेस्ट लिख रखा है इन्होंने। समझ में आ रही है ना आपको ये चीज? कंफ्यूज नहीं होना है। ये कंपाउंड मनी है, मिश्र धन है, किससे? Compound Interest से, ना कि Compound Interest दे रखा है। अमाउंट क्या है, कितने साल का लिख रखा है भाई? दो साल का। तो वही फॉर्मूला हमारा पेटेंट फॉर्मूला दो एक का, कैसे करोगे? अमाउंट कितना है, एक्स है, नहीं पता भाई हमें, तो एक्स मान लिया हमने। इंटरेस्ट रेट कितना है चार, इस एक्स का चार परसेंट निकालिए, कितना आ गया भाई? एक्स बटा पच्चीस आ गया। कोई कंफ्यूजन? कोई कंफ्यूजन नहीं। आए हुए अमाउंट का अगेन क्या निकालेंगे? मिले हुए अमाउंट का एक्स बटा पच्चीस मिला, इसका अगेन आप चार परसेंट निकाल लीजिए, कितना आएगा भाई? कितना होगा? एक्स बटा पच्चीस इंटू पच्चीस, छह सौ पच्चीस। मल्टीप्लाई कीजिए फैक्टर से तो कितना आया? मल्टीप्लाई कर लीजिए फैक्टर से तो two x upon twenty five, इसको वन से मल्टीप्लाई किया तो इतना ही रह गया। क्लियर है? इन दोनों को प्लस करेंगे तो ये तो क्या आ गया? Compound Interest आ गया। अगर हम इसमें अमाउंट भी जोड़ दें, अमाउंट कितना था? एक्स था, तो कितना आ जाएगा? फिर कंपाउंड मनी आ जाएगा, जो कि आपको दे रखा है तेरह सौ बावन रुपए। कोई कंफ्यूजन है क्या? आपने निकाला Compound Interest यहां तक का, कंपाउंड मनी भी जोड़, यहां पर प्रिंसिपल अमाउंट भी जोड़ दिया, कितना था? एक्स था अमाउंट, दोनों को मिलाएंगे तो कंपाउंड मनी आ गया। ऐड कीजिए ना भाई, लीजिए इनका एलसीएम 25 और एक छह सौ पच्चीस का छह सौ पच्चीस बड़ी वाली नंबर ये एलसीएम आ गया, दोनों डिवाइड कर रही हैं। 625 को 25 से मल्टी डिवाइड करोगे तो 25 आएगा, 25 को इससे मल्टीप्लाई करोगे तो 50 एक्स आएगा, प्लस एक्स आएगा, इसके नीचे एक है भाई, प्लस 625 एक्स आएगा इज इक्वल टू तेरह सौ बावन। क्लियर है क्या? जी क्लियर है।
एक्स एक्स को प्लस की लीजिए, 625, 675 और 676, 676 एक्स इज इक्वल टू तेरह सौ बावन। छह सौ पच्चीस उधर जाकर के मल्टीप्लाई हो गया। एक्स की वैल्यू तेरह सौ बावन इंटू छह सौ पच्चीस बट्टा छह सौ छिहत्तर, दो से डिवाइड हो गया, मल्टीप्लाई करोगे तो बारह सौ पचास रुपये आ गया। बारह सौ पचास रुपये ही वो अमाउंट है जो कि दो साल में चार परसेंट Compound Interest रेट के हिसाब से तेरह सौ बावन रुपए हो जाएगी। कोई कंफ्यूजन हुआ क्या इस क्वेश्चन करने में? एक परसेंट भी नहीं होना चाहिए। बहुत इजी क्वेश्चन है, बस दिमाग में यही फार्मूला, यही ट्रिक्स जो है वो अप्लाई करके अप्लाई करते रहना है। एक थोड़ा सा अलग क्वेश्चन देखिए आप, <clears throat> क्या पूछ रखा है, कितने टाइम में ten percent compound interest rate के हिसाब से दो हजार रुपए जो है बढ़ करके क्या हो जाएंगे, चौबीस सौ रुपए हो जाएंगे। हमने जितनी भी Compound Interest में जो ट्रिक्स यूटिलाइज की हैं, ट्रिक्स हमने यूज की हैं, वो किसके हिसाब से की हैं, टाइम के हिसाब से। दो साल था तो हमने टू इज टू वन रख दिया, तीन साल था तो हमने थ्री थ्री वन रख दिया, चार साल था तो हमने चार छह चार एक रख दिया। क्लियर है? टाइम तो है ही नहीं, तो ट्रिक कहां से लेकर आए, नहीं काम करेगी आपकी ट्रिक भाई। ऐसे क्वेश्चंस में आपको करना क्या है, ऐसे क्वेश्चंस में आप अपने फॉर्मूले पे आएंगे, compound money is equal to principal into one plus R upon hundred की पावर एन। क्या कोई और ट्रिक भी काम करेगी क्या? जी करेगी, हम बताएंगे, लेकिन सबसे पहले आप इससे चलिए। कंपाउंड मनी कितना है, चौबीस सौ रुपए। प्रिंसिपल अमाउंट कितना है, दो हजार रुपया है, इंटू वन प्लस आर कितना है भाई, टेन है, अपॉन हंड्रेड की पावर एन। क्लियर है, समझ में आ रही है भाई चीज? अब दो हजार इंटू ये कितना हो गया, एक सौ दस बट्टा सौ इंटू की power N is equal to चौबीस सौ। इसको उधर ले जाऊं क्या? जी ले जाते हैं तो इधर अपॉन में आ जाएगी। क्लियर है? ये दो बार कट गई, कितना आ गया भाई, बारह बटा दस आ गया क्या? ये कंपाउंड मनी जो है वो सॉरी चौबीस सौ बीस रुपया है भाई, ये चौबीस सौ बीस रुपया है, चौबीस सौ बीस बटा दो हजार कितना हो जाएगा, दोनों दो से डिवाइड हो रहे हैं, एक सौ इक्कीस बटा सौ। अब देखिएगा आप एक चीज को, यहां पर भी ये जीरो जीरो कट गया, ग्यारह बट्टा दस की power n is equal to एक सौ इक्कीस बट्टा सौ। क्या समझोगे, ग्यारह की पावर कितनी करें कि एक सौ इक्कीस हो जाए, सौ, दस की पावर कितनी करें कि सौ हो जाए। पता भाई दस की पावर दो का मतलब ही क्या है, दस की पावर दो का मतलब ही सौ है, तो सेम पावर ही इसको लग रही होगी। ग्यारह की पावर दो का मतलब भी क्या है, एक सौ इक्कीस है। मतलब जो एन की वैल्यू आपके पास में, जो टाइम की वैल्यू है आपके पास में कितनी आ गई, दो साल की आ गई। क्लियर है? ये तो आपको इस क्वेश्चन को करने का तरीका हो गया जो सिंपल कन्वेंशनल फॉर्मूला है। लेकिन अगर ये क्वेश्चन आपको ट्रिक से करना हो तो टाइम क्या हो सकता है भाई, दो हजार रुपए का जो इंटरेस्ट दस परसेंट की इंटरेस्ट रेट के हिसाब से चौबीस सौ बीस रुपया हो गया। मान लीजिए या तो दो साल में हुआ होगा, तीन साल में हुआ होगा, चार साल में हुआ होगा, ऐसे ही तो हुआ होगा ना। समझ रहे पा रहे हैं आप इस चीज को? तो देखिए दो साल में टू इज टू वन वाली ट्रिक लगाते हैं, किसके ऊपर, दो हजार का कितना, दस परसेंट कितना होगा भाई, दो सौ रुपए, और दो सौ से मतलब ये चार सौ तो यहीं पर ही हो गया और एक वाला और आएगा, ठीक है। तो एक वाले से क्या होगा भाई, इस अमाउंट को दो सौ का दस परसेंट और निकालिए, ये निकालिए बीस आ गया, मतलब चार सौ बीस रुपए इंटरेस्ट आ गया। चार सौ बीस रुपए इंटरेस्ट था क्या, जी था। इसका मतलब ये दो साल में हो गया। एक तो आप इस तरीके से कर सकते थे। मान लीजिए अगर ये तीन साल के लिए दिया हुआ होता तो तीन साल के अमाउंट हम निकाल लेते हैं, देखिए कैसे आएगा। मान लीजिए इसको तीन साल के लिए आपका आंसर आना था तो क्या आता, आप थ्री थ्री वन वाले से चलते आप ट्रिक बता रहे हैं जी आपको, ऐसा नहीं है कि ट्रिक से नहीं कर सकते जी, कर सकते हो। दो हजार रुपए ये तो आपको पता है, कितना इंटरेस्ट रेट है, टेन है, अपॉन हंड्रेड जी हंड्रेड, कितना आ गया आपके पास है भाई, दो सौ आ गया। अब दो सौ का अगेन टेन परसेंट कितना आएगा जी, ट्वेंटी आ गया। ट्वेंटी का अगेन टेन परसेंट कितना आएगा जी, दो आएगा जी। क्या करोगे, तीन से मल्टीप्लाई कीजिए, तीन से मल्टीप्लाई कीजिए, एक से मल्टीप्लाई कीजिए, छह सौ साठ और दो, मतलब कि छह सौ बासठ रुपए अगर दिखा के रखे होते, ये अमाउंट कितना होता भाई, दो हजार छह सौ बासठ रुपए हो गया होता। तो आप दो वाले से तो नहीं आते, आपके पास में चौबीस चार सौ बीस रुपए होते, तीन वाली से निकालते तो आपके पास में छह सौ बासठ रुपए आते। I think दोनों ही मेथड जो है, कन्वेंशनल मेथड और जो ट्रिक से आप मेथड से जो आप अंदाजे से करोगे, जिसमें आपको क्या देख करके करना है, ऑप्शन, इसको आप ऑप्शन मेथड भी बोल रहे हैं, हालांकि पता ही है दो साल हुआ होगा, तीन साल का हो गया, चार साल का होगा, मैक्सिमम इससे ज्यादा पूछेगा नहीं आपको वो। तो इस तरीके से भी आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। दोनों मेथड जो हैं वो लगभग बराबर सा ही टाइम ले रही हैं।
कोई बड़ी बात नहीं थी कि नंबर्स जो है टिपिकल होती और आपको कन्वेंशनल मेथड्स में उसके स्क्वायर नहीं मिल रहे होते तो दिक्कत आती और ये जो ट्रिक वाली मेथड है वो ज्यादा इजी हो जाती है। एक और क्वेश्चन देखिए, हमारे लास्ट के क्वेश्चन जैसा ही है। पूछ रहा है कितने टाइम में 20% रेट के हिसाब से हजार रुपए का कंपाउंड मनी जो है वो तेरह सौ इकतीस रुपए हो जाएगा, लेकिन इंटरेस्ट जो है वो छह महीने से पेएबल है। अब देखिएगा आप इसको चीज को, प्रिंसिपल अमाउंट कितना है, हजार रुपए है। इंटरेस्ट का रेट कितना है भाई, 20% है, लेकिन सिक्स मंथली है, इसका मतलब रेट को आपको आधा कर देना है, दस परसेंट करेंगे, दस कर देंगे। टाइम तो आपको पता करना ही है, टाइम तो आपको पता ही नहीं है, टाइम जो पता करना है तो कैसे पता करेंगे जी, कैसे टाइम का पता लगेगा। और इंटरेस्ट आपको कंपाउंड मनी, Compound Interest आपको दिखा रखा है कितना, तीन सौ इकतीस रुपए। कैसे अभी कंपाउंड मनी तेरह सौ इकतीस है तो Compound Interest जो है वो कितना आ गया, तीन सौ इकतीस रुपए हो गया। कैसे कर सकते हैं, दोनों तरीके से कर सकते हैं। हम ट्रिकी मेथड से चलते हैं, हजार रुपए का दस परसेंट के हिसाब से कितने टाइम में देखते हैं, दो साल के अंदर होता है क्या। <clears throat> कैसे करेंगे, आपके हाथ में बैठ गया तो चीजें बहुत इजी हो जाएंगी। किसका, हजार का, किस इंटरेस्ट रेट से, टेन परसेंट से। देखिए भाई कितना हो रहा है, सौ आ रहा है। सौ का अगेन क्या निकालेंगे, टेन परसेंट निकालेंगे, कितना आएगा जी, दस ही आएगा। मल्टीप्लाई कर लीजिएगा फैक्टर से, मल्टीप्लाई करेंगे दो सौ और ये फिर दस, दो सौ दस रुपये हुआ किसने का, दो साल का। इसका मतलब ये तो करेक्ट नहीं है। अब संभावना है कि हंड्रेड परसेंट तीन साल वाला ही होगा। कैसे जी, फिर भी देख लेते हैं, थ्री इयर्स का देख लेते हैं तो क्या है भाई, थ्री थ्री वन से, ये तो हमने एक्चुअली तुक्का मेथड है भाई, हालांकि हम कर सब कुछ ठीक रहे हैं लेकिन तुक्का मेथड है। थ्री थ्री वन से हजार का कितना, टेन परसेंट भाई दिमाग से आ जाएगा ऑटोमेटिकली, हजार का टेन परसेंट एक्चुअल में कितना होता है, सौ ही होता है, सबको पत, ऑटोमेटिकली पता लग जाएगा। और सौ का कितना, टेन परसेंट कितना होता है भाई, दस होता है। दस का टेन परसेंट कितना होता है भाई, एक होता है। दिमाग में चीजें हो जानी चाहिए। फैक्टर से मल्टीप्लाई कीजिए, फैक्टर से मल्टीप्लाई कीजिए, फैक्टर से मल्टीप्लाई कीजिए, तीन सौ, तीन सौ आएगा, तीस आएगा और तीन आएगा और एक आएगा, कितना हो गया अभी, तीन सौ इकतीस रुपया हो रहा है, तीन सौ इकतीस रुपया है। आपको समझ में आ गया है कि क्वेश्चन को कैसे करना है। कन्वेंशनल मेथड से भी निकाल के देख लीजिएगा, पता लग जाएगा कौन सा ज्यादा इजी है आपके लिए।
अब आपके पास में जो वैल्यू आई है, टाइम आई है, टाइम की वैल्यू क्या आई है भाई? तीन साल आई है। ये तीन साल कहाँ भाई? यहाँ वाला, समझिएगा आप इस चीज़ को। ये तीन साल की वैल्यू जो आई है आपके पास में टू एन की वैल्यू आई है आपने टाइम को डबल करने के बाद में। समझ रहे हो आप ये चीज़? जो आपने यहाँ पर रेट लिखा था ये आधा करके लिखा, टाइम आपने डबल करके लिखा और उसकी वैल्यू आपके पास में आई है। तो टू एन की वैल्यू जो है वो कितनी है? तीन साल है। तो एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी? डेढ़ साल आ जाएगी। ये जब हम क्वेश्चन को रिव्यू कर रहे थे तो पता लगा कि हमने यहाँ पर तीन साल करके छोड़ दिया, जबकि एक्चुअली वैल्यू तो ये क्या है? डेढ़ साल है। हम इस चीज़ को एक बार फिर से आपको समझा दें कि ये जो टाइम है ये डेढ़ साल था, मान लीजिए इन्होंने दिया हुआ है time is equal to one and half year और इंटरेस्ट रेट जो है वो हाफ ईयरली पेड है, तो आप टाइम को क्या कर दोगे? डबल कर दोगे ना, टू एन कर दोगे ना। तो डेढ़ साल था, इसको डबल करने से क्या आया था भाई? तीन साल आया था। समझ रहे हो आपके पास में? और आपके पास में जो तीन सौ इकतीस रुपए की जो वैल्यू आई है वो तीन साल के टाइम के पीरियड के हिसाब से आई है, जबकि एक्चुअल टाइम जो क्या है वो क्या है? वन एंड हाफ ईयर है, क्योंकि टू एन की वैल्यू है। वी होप समझ में आई है आपको ये चीज। भाई एक अलग तरीके का क्वेश्चन है पेड़ की हाइट से लेकर के, लेकिन आप करोगे किस फार्मूले से? इसी चक्रवृद्धि ब्याज या Compound Interest के फार्मूले से। Compound Interest के फार्मूले में हमने शुरू में आपको एक चीज बतानी चाहिए थी कि भाई Compound Interest का मतलब क्या होता है? ब्याज पे ब्याज लगता है हर साल। एक साल के बाद में, एक साल तो वो Simple Interest के रेट के हिसाब से है, लेकिन अगले साल जो है दोनों अमाउंट मिल करके, प्रिंसिपल और Simple Interest मिल करके वो कंपाउंड मनी जो हो जाता है वो प्रिंसिपल बन जाता है। फिर तो कोई दिक्कत नहीं। इस क्वेश्चन को देखिए, एक पेड़ की हाइट जो हर एक साल एक बटा आठ गुना बढ़ जाती है, यानी जो फिलहाल हाइट है उसकी एक बटा आठ एक बटा आठ गुना प्लस हो जाएगी। अगले साल वापस जितनी हाइट है उसकी एक, एक बटा आठ गुना बढ़ जाएगी। इसका मतलब सेम चक्रवृद्धि ब्याज की तरह से इसकी हाइट बढ़ रही है। प्रेजेंट में इसकी हाइट कितनी है? चौसठ सेंटीमीटर है। हाइट दो साल के बाद में कितनी हो जाएगी? अब आप सोच रहे होंगे कि साहब आप चक्रवृद्धि ब्याज या Compound Interest की बात तो कर रहे हो, लेकिन रेट कहां पर है? रेट है तो सही भाई, रेट कितना बढ़ जा रही है? एक बट्टा आठ गुना, एक बट्टा आठ का परसेंटेज निकालिए कितना होगा भाई? चार से डिवाइड हो रहा है, चार से डिवाइड हो रहा है, पच्चीस बटा दो परसेंट रेट जो है, इससे इसकी हाइट जो है इंक्रीज हो रही है हर साल। और दो साल बाद में निकालना है तो मतलब टू इज टू वन का फॉर्मूला लगाएंगे। कितनी हाइट है फिलहाल? चौसठ का कितना परसेंट? पच्चीस परसेंट। आ गया क्या जी? आ जाएगा। <clears throat> चार, सोलह और ये आठ, कितनी हो गई भाई? आठ। अगेन आठ का पच्चीस पर बटा दो परसेंट कितना भाई? चार, दो, कितना आ गया भाई? एक आ गया। फैक्टर से मल्टीप्लाई कीजिए, फैक्टर से मल्टीप्लाई कीजिए, सोलह प्लस कितना हो गया? एक, यानी कि सत्रह। ये दो साल में हाइट, अब आप कहोगे साहब चौसठ सेंटीमीटर तो पहले ही थी, अब सत्रह सेंटीमीटर ही होगी क्या? जी नहीं, ये तो ब्याज आया है, मतलब ये तो इंक्रीज आई है, हाइट बढ़ेगी इतनी, तो मतलब पहले चौसठ थी, सत्रह और बढ़ जाएगी, सात चार ग्यारह और छह सात एक और आठ, इक्यासी सेंटीमीटर जो है इसकी दो साल में हाइट बढ़ जाएगी। हाइट जो है इसकी Simple Interest रेट के हिसाब से नहीं बढ़ रही, इसकी रेट बढ़ रही है, जो बताने के बताने के हिसाब से इस रेट से हर साल कंसिस्टेंटली आपकी इसकी हाइट जो है वो बढ़ जा रही है। इसका मतलब अगले साल उस रेट, उस बढ़ी हुई हाइट पर जो है ये लगेगी क्या इंटरेस्ट रेट। तो ऐसे क्वेश्चंस का भी आपको दिमाग में रखना बहुत सिंपल चीज है। आप Simple Interest, अब आप सोचोगे सब Simple Interest वाला फार्मूला लगा लेते, जी नहीं लगा सकते भाई। पेड़ की हाइट जो है स्थिर नहीं है, पेड़ की हाइट जो है हर साल बढ़ जा रही है और इसी कंसिस्टेंट रेट से बढ़ रही है। Compound Interest को लेकर के हमने मैक्सिमम पॉसिबल क्वेश्चंस आपके सामने लाने की कोशिश की, और इससे रिलेटेड जो बचे हुए क्वेश्चंस हैं, अगर ऐसे कोई ट्रिकी क्वेश्चंस बचते हैं तो हम और आपके लिए आगे आने वाले सेशंस में हंड्रेड परसेंट लेकर के आएंगे। आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी है कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी रख करके हमसे जानकारी चाह सकते हैं, अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। हम अगर किसी का कोई क्वेश्चन है तो अगले सेशन में हम उस क्वेश्चन को सबके सामने डिस्कस भी कर लेंगे। तो चलिए आज के सेशन में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thank you.